हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, क्या आपके पास भी इस तरह के रिबन पड़े हैं? तो मेरे पास कुछ नए हैं और ये एक जो ये वाला पिंक वाला रिबन है, ये मैंने एक मेरा दुपट्टा था उससे उससे उतारा है। तो आज हम रिबन के साथ बहुत ही प्यारा सा एक पाउच बनाने वाले हैं। तो बहुत ही आसानी से बन जाता है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। तो ये देखिए, तीन चार कलर के मेरे पास रिबन पड़े हैं। कोई भी बेस के लिए आप कपड़ा ले लीजिए। थोड़ा सा मैंने थिक कपड़ा लिया है, आप पतला कपड़ा जैसा मर्जी आपके पास कॉटन सिंथेटिक जैसा भी कपड़ा है आप ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने ये देखिए पट्टियों को कट कर लेना है, रिबन को कट कर लेना है। तीन चार कलर जितने भी मेरे पास पड़े हैं ना, वेस्ट पड़े हैं काफ़ी टाइम के। तो जब बुटीक थी मेरी तब का मेरा काफ़ी सारा सामान जो है पड़ा है। तो धीरे धीरे मैं यूज़ करती रहती हूँ, कभी पाउच बना के, कभी कुशन कवर बना के। तो देखिए सारे कलर जो है मैंने कट कर लिए हैं। अब हमने ये देखिए एक फैब्रिक लिया है, इसके ऊपर ये देखिए इस तरह से रखते जाना है हमने इसको, साथ साथ में रखेंगे, बिल्कुल साथ साथ में, और इनको स्टिच कर लेंगे। आपके पास दो कलर हैं, तीन कलर हैं या जितने भी कलर हैं उतने आप लगाते जाइए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास रिबन नहीं है तो जैसे आप कपड़े की पट्टियाँ बनाकर भी इस तरह से लगा सकते हैं। तो मेरे पास तो रिबन थे काफ़ी टाइम के पड़े हुए, तो मैंने सोचा कि आज मैं इन्हीं का यूज़ करके प्यारा सा पाउच बनाती हूँ और वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आपको भी कुछ आइडिया मिल सके। अगर आपके पास भी पुराने रिबन पड़े हैं तो इस तरह से आप यूज़ में ला सकते हैं, या पुराने कपड़े पड़े हैं तो पुराने कपड़ों की पट्टियाँ बनाकर भी आप यूज़ में ला सकते हैं। तो एक साइड से देखिए मैंने सिलाई लगा ली है, पूरा जोड़ लिया है सारी पट्टियों को। तो इनको ना दूसरी साइड वाली जो है पट्टियाँ अब हम कट करेंगे। ये देखिए हल्का सा आधा कर इंच आपने क्या करना है, बढ़ा के लेना है, जितना भी आपका साइज़ है ना उससे थोड़ा सा बढ़ा कर रखना है आपने। तो सभी पट्टियों को इसी तरह से मैं कट कर लेती हूँ चौड़ाई वाली साइड पे भी। तो देखिए सारे रिबन मैंने कट कर लिए हैं। अब देखिए इनको लगाने का तरीका दो तरह से मैं आपको बता बताऊंगी, जैसे भी आपको इजी लगे आप लगा सकते हो। तो इस तरह से देखो हमने इनको लगाना है। ये देखिए इस तरह से रखते हुए पहले पूरा नीचे तक जैसे हमने हाइट वाली साइड को लगाए है ना, ऐसे ही चौड़ाई वाली साइड को भी हम पूरी पट्टियों को, पूरे रिबन के पीसेस को जोड़ लेंगे। और देखना आप बहुत ही प्यारा हमारा ये जो क्लच है ना, बहुत ही प्यारा बनेगा, एकदम कलरफुल सा। और छोटे-छोटे कपड़े अगर पड़े हैं तो उनका भी आप यूज़ कर सकते हैं और रिबन का भी यूज़ भी कर सकते हैं। तो दूसरी साइड से भी ये देखिए मैंने रिबन को अटैच कर लिया है। अब इनको एक साइड पे कर लेते हैं और इनको ये जो दूसरे पहले हमने स्टिच किए थे उनको ये देखिए ऐसे अच्छे से सेट करते हुए हमने आप चाहो तो ये देखो, मैं दो तरीके आपको बताऊंगी, जो भी आपको इजी लगे उस तरीके से आप कर सकते हो। इस तरह से भी आप इसको ये देखो, एक को छोड़ना है और एक को उठाना है हमने और एक को नीचे छोड़ देना है। और इसको जो चौड़ाई में हमने पट्टियाँ लगाई हैं ना, उनको साथ साथ में इस तरह से पिरोते जाना है। तो देखिए, एक तो तरीका ये वाला हो गया। अब दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगी, जो भी आपको इजी लगे उसी तरीके से आप कर लीजिएगा। तो दो पट्टियों को देखो, इस तरह से दोनों रिबन को मैंने निकाल लिया है, एक को छोड़ना है और एक के बीच में इसको रिबन को डालना है। ये देखो, इस तरह से सेट करते हुए हमने पूरा इसको पिरोना है। अब देखो, इस तरह से अगर आपको इजी नहीं लग रहा है तो आपने क्या करना है, नीचे वाली साइड, जैसे हमने ऊपर वाली साइड पे सिलाई लगाई थी ना, सेम उसी तरीके से नीचे वाली साइड से भी हमने स्टिच कर लेना है। तो जिस तरह से भी आपको इजी लगे उसी तरह से आप स्टिच कर सकते हो। मुझे लगता है कि जैसे नीचे वाली साइड पे भी सिलाई लगा लेंगे वो आपको ज़्यादा इजी रहेगा। तो नीचे वाली साइड पे भी हमने रिबन को अटैच कर लिया है। ऊपर वाली साइड पे एक सिलाई लगा ली, अब नीचे वाली साइड पे भी एक सिलाई हमने लगा लेनी है। बराबर बराबर करके हमने रिबन को रखा है, बिल्कुल भी इसमें झोल नहीं आना चाहिए। तो देखिए नीचे भी सिलाई लगा ली, एक्स्ट्रा को हम कट कर लेंगे। ये देखिए, आप देखिए सेफ्टी पिन लेंगे, सेफ्टी पिन में ये देखिए इस तरह से धागे को डाल, पट्टी रिबन को डाल के, और ये देखिए एक को उठाएंगे एक को छोड़ देंगे और एक को उठाएंगे एक को छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह से आपको ज़्यादा इजी रहेगा, तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इसी तरह से पूरा जो जितना भी ये पीस मैंने लिया है उसको सारा मैं इसी तरह से पूरा भर लूँगी। ये देख लो, अगली लाइन में आपने देख के करना है, एक को छोड़ के एक को उठाना है और बस इसी तरह से पूरा हमने इसको पीस को रेडी करना है। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है, देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखो, तो सारा मैं भर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अब अच्छे से हाथ से इसको सेट करते हुए ये देखो इस साइड पे हमने सिलाई लगा लेनी है और जो एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर लेंगे।
ये देखिए, अब एक्स्ट्रा जो ये रिबन है इसको हम ट्रिम कर देंगे। अब इसके नीचे हमने कोई भी फोम शीट ले लीजिए, रबड़ शीट ले लीजिए, राइस बैग ले लीजिए, जो भी आपके पास है। तो मैंने ये फोम शीट ली है, बीच में से देखो थोड़ी सी फट गई है, लेकिन कोई बात नहीं, इसको मैं इसके नीचे रखूँगी और सबसे नीचे जो है मैं इसकी लाइनिंग रखूँगी। बीच में मैंने रबड़ शीट रखी है और नीचे लाइनिंग रखी है। तो आपके पास रबड़ शीट नहीं है तो आप राइस बैग, प्लास्टिक बैग, आटा बैग कुछ भी ले सकते हो, या आप चाहो तो फोम भी ले सकते हो इसके लिए। तो चारों साइड से पहले मैं सिलाई लगा लेती हूँ। चारों साइड से मैंने स्टिच कर लिया है और एक पीस हमारा ये देखिए रेडी हो गया है। तो ये जो हमारा पीस है दस बाय ए आठ इंच का है, टेन बाई एट इंच का एक पीस है हमारा ये। अब हम जिप लेंगे, मैच करके ही मैंने पर्पल कलर की जिप ली है। जिप को उल्टा करके रखते हुए यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे, जिप को अटैच कर देंगे। अब यहाँ से ये देखिए थोड़ा थोड़ा जो है इसको मैं कट कर लूँगी। अब जिप की फिनिशिंग करने के लिए मैं रिबन की रिबन ही लूँगी, या आप चाहो तो कपड़े की पट्टी भी यहाँ पे ले सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे भी रिबन ही ले लिया। अब इसको अंदर वाली साइड को फोल्ड करते हुए, टर्न करते हुए ऊपर से टॉप स्टिच लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे टॉप स्टिच मैंने लगा लिया है। अब देखिए इस तरह से रखते हुए हमने दूसरी साइड से जिप को अटैच करना है। ये देखो इस तरह से रखूँगी और जिप को दूसरी साइड पे भी हमने अटैच कर लेना है। तो देखिए सिलाई हमने लगा ली है। अब फिर एक्स्ट्रा जो आपको दिख रहा है इसको हम कट कर लेंगे और यहाँ पर फिर से रिबन लगाते हुए हमने फिनिशिंग करनी है। अब यहाँ पे हमें सिलाई लगाने में दिक्कत होगी तो मैं आपको दिखाऊंगी, यहाँ पे मैं सिलाई नहीं लगाऊंगी टॉप स्टिच, मैं सुई धागे से ही बाद में इसको स्टिच करूँगी। अब हमने क्या करना है, दोनों साइड से स्टिच कर लेना है। यहाँ पे सिलाई लगाने में दिक्कत होगी तो क्योंकि छोटा है ये पाउच, तो यहाँ पे हम सिलाई नहीं लगाएंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाद में सुई धागे से इसको टांके लगा लेंगे और जिप की फिनिशिंग कर लेंगे। आप देखिए इस तरह से जिप को थोड़ा सा खोल के ये देखिए अच्छे से रख के और दोनों साइड से हमने इसको स्टिच कर लेना है, यहाँ से भी और दूसरी साइड से भी। तो दोनों साइड से मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ और फिर जो एक्स्ट्रा जिप होगी उसको हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरा आइडिया कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना, और अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को like share ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी subscribe ज़रूर कर लेना। तो दोनों साइड से मैंने स्टिच कर लिया है और ये देखिए धागे वगैरह फिनिश करते हुए इसको हम सीधा करके देखते हैं कैसा इसका लुक आया है। और ये छोटा सा प्यारा सा हमारा पाउच जो है बन के रेडी हो गया। और इसमें हमने देखिए जो हमारे पास, मेरे पास काफ़ी टाइम के रिबन पड़े हुए थे, उनका यूज़ करके मैंने इसको बनाया है। तो आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। अब देखिए कोने वगैरह अच्छे से मैं निकाल लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक जो है कैसा आया। मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगा, आप भी ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। ये देखो अच्छे से सेट कर लेती हूँ, छोटा सा पाउच बना है। अब देखिए ये जो कपड़ा आपको दिख रहा है ना, जो रिबन मैंने अंदर को लगाया था उठा उठा, यहाँ पे हम सुई धागे से इसकी अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ सारे मैंने टांके लगा लिए हैं। तो इसमें आप कुछ भी अपनी ज़रूरत के हिसाब से रख सकते हो, अपना मोबाइल रखना चाहते हो मोबाइल रख सकते हो, या अपने स्पेक्स या गूगल वगैरह भी आप इसमें रख सकते हैं। तो छोटा सा है, प्यारा सा है और देखने में काफ़ी सुंदर लगा है और बनाने में तो बहुत ही आसान है। तो देखिए इस तरह से देखिए अंदर वाली साइड से और बाहर वाली साइड से भी बहुत ही प्यारा इसका लुक आया है। तो देखिए कोई भी सामान अपना इसमें आप जैसे बच्चों की पेन pencil हो गए या अपना सामान जो भी आपका सिलाई से रिलेटेड सामान होता है वो आप इसमें रख सकते हैं। तो इस तरह के पाउच अगर आप बनाकर रखेंगे तो आपके काफ़ी काम आने वाले हैं, ये काफ़ी काम आते हैं, आपके बच्चों के भी काम आएंगे, आपके भी काम आएंगे। तो इस तरह के पाउच आप बना सकते हैं, बनाने में बहुत ही आसान होते हैं। तो ये बहुत ही प्यारा सा पाउच जो है हमारा देखो बन के रेडी हो गया और आपको पता है बनाने में बहुत ही आसान है। ये देखिए तो कुछ भी सामान आप अपना इसमें रख सकते हैं, आप इसमें अपने सीज़र वगैरह भी रख सकते हैं। देखिए इतने साइज़ की है, आप खुद देख सकते हैं काफ़ी बड़े साइज़ का बना है ये। तो इसमें मेरी कैंची वगैरह या सीम रिपर वगैरह कुछ भी आप इसमें रख सकते हैं। तो frndz आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।